आज हम makar sankranti special तिल गुड़ और मूंगफली के लड्डू बनाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं Bharti Bhawsar Kha Pee Lo kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो ये मैंने दो कटोरी के करीब तिली ली है, ये भुनी हुई तिली है, और एक कटोरी मैंने भुने हुए मूंगफली के दाने लिए हैं और इनका हम छिलका उतार देंगे। साथ ही में मैं एक कटोरी जो है गुड़ का इस्तेमाल करूँगी और ये जो है काफ़ी स्वादिष्ट लगते हैं लड्डू। तो सबसे पहले भुनी हुई मूंगफली जो है उनका थोड़ा छिलका उतार लिया है, उसको हम मिक्सर जार में पीस लेंगे। अच्छा सा पीसना है, बारीक ही हमको पीसना है और इसको एक साइड में बर्तन में निकाल देंगे। और इसी टाइप से हम जो है तिली को भी हमने पीस लिया है, उसको भी हमने एक बर्तन में निकाल लिया है। अब हम दोनों को मिक्स करेंगे गुड़ के साथ में। तो दोनों का पाउडर टाइप में हमको बना लेना है। तो अब मैं इसमें जो है पहले जो मूंगफली पीसी हुई थी वो डाल देते हैं और उसके बाद हम गुड़ जो है उसको काट कर डालेंगे। याद रखना है आपको सभी को समान मात्रा में लेना है, या फिर आप दो कटोरी तिल, एक कटोरी मूंगफली और एक कटोरी गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं इसमें जो गुड़ है इसको चाकू की सहायता से काट कर डाल देती हूँ और इसको हम मिक्सर में ही पीस लेंगे। तो ये जो है अच्छे से पिस जाएगा, गुड़ भी अच्छे से जो है तिल और मूंगफली में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो ये देखिए मैं इसमें डाल देती हूँ और अब मैं ऊपर से जो है तिल्ली का चूरा था वो डाल देती हूँ। पहले मैंने मूंगफली का डाला था, अब मैं इसमें तिल जो है उसका पिसा हुआ चूरा डाल देती हूँ। और बस अब हम इसको एक समान करने के लिए मिक्सर जार में इसको हम पीस लेंगे। तो ये हमने पीस लिया है और ये बढ़िया सा बनकर रेडी हो गया है हमारा लड्डू का। है ना कितनी आसान विधि। बस ना ही इसमें मैंने घी का इस्तेमाल किया है ना ही किसी चीज़ का। ये हमारे लड्डू बनने के लिए तैयार हो गए हमारा मिक्सचर। तो आप इंस्टेंट भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती। देखिए बराबर से और फटाफट से लड्डू बनकर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये हमारे लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। और यदि आप इसकी बर्फ़ी भी बनाना चाहें तो वो, वो भी बन सकती है। तो ये मैंने दूसरा भी आपको सामने लड्डू बनाकर रख दिया है। फटाफट से ये जो रेसिपी है बनकर रेडी हो जाएगी। आपके लड्डू कैसे बने आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching.